दूसरा तवारीख, उन्तीसमा बाब, हिस्किया पच्चीस बरस का था, जब वो सल्तनत करने लगा, और उसने उन्तीस बरस यरुशलिम में सल्तनत की, उसकी मां का नाम अभिया था, जो जिक्रिया की बेटी थी, उसने वो ही काम, जो खुदावन की नजर में दरुस्त है, ठीक उसी के मताबिक, जो उसके बाब दाउद ने किया था, किया, उसने अपनी सल्तनत के पहले बरस के पहले महीने में, खुदावन के घर के दर्वाजों को खोला, और उनकी मुरम्मत की, और वो काहिनों और लावि को ले आया, और उनको मश्रिक की तरफ मैदान में इकठा किया, और उनसे कहा, ऐ लावियो, मेरी सुनों, तुम अब अपने को पाक करो, और खुदावन अपने बाप दादा के खुदा के घर को पाक करो, और इस पाक मुकाम में से सारी नजासत को निकाल डालो, क्यूंके हम हमारे बाप दादा ने गुना किया, और जो खुदावन हमारे खुदा की नजर में बुरा है, वो ही किया, और खुदावन के मसकन से मुँ फेर लिया, और अपनी पीठ उस की तरफ कर दी, और उस सारे के दर्वाजों को भी बंद कर दिया और चेराग बुझा दिये और इस्राइल के लिए खुदा के मक्दस में ना तो बखूर जलाया और ना सुखतनी कुर्बानिया चड़ाईं इस सबब से खुदावन का कहर यहूदा और यरुशलम पर नाजल हुआ और उसने उनको ऐसा हवाला किया के मारे मारे फिरें और हैरत और सुसकार का बाइस हो जैसा तुम अपनी आँखों से देखते हो देखो इसी सबब से हमारे बाप दादा तलवार से मारे गए और हमारे बेटे बेटियां और हमारी बीवियां असीरी में है अब मेरे दिल में है कि खुदावंद इसराईल के खुदा के साथ एहद बांधूं ताके उसका कहरे शदीद हम पर से टल जाए ए मेरे फर्जन दो तुम अब गाफिल न रहो क्योंके खुदावंद ने तुम को चुन लिया है कि उसके हजूर खड़े हो और उसकी खिद्मत करो और उसके खादिम बनो और बखुर जलाओ तब ये लावी उठे यनि बनी के हाथ में से महत बिन अमासी और यॉयल बिन अजरिया और बनी मिरारी में से कैस बिन अबदी और अजरिया बिन यहलियल और जिरासीनियों में से युआख बिन जिमा और अदन बिन युआख और बनी अलिसफन में से सम्री और यौाइल और बनी आस्फ में से जिक्रिया और मितनाया और बनी हमाइन में से यहलियल और समी और बनी यदूतोन में से समिया और उजियल और उन्होंने अपने भाईयों को इकठा करके अपने को पाक किया और बादशा के हुकम के मुआफिक जो खुदावन के कलाम के मुताबिक था खुदावन के घर को पाक करने के लिए अंदर गए और काहन खुदावन के घर के अंदरूनी हिस्सा में उसे पाक साफ करने को दाखिल हुए और सारी नजासत को जो खुदावन की हैकल में उनको मिली निकाल कर बाहर खुदावन के घर के सेहन में ले आए और लावियों ने उसे उठा लिया ताके उसे बाहर कदरोन के नाले में पहुँचा दें और पहले महीने की पहली तारीख को उन्होंने तकदीस का काम शुरू किया और उस महीने की आठवी तारीख को खुदावन के उसारे तक पहुँचे और उन्होंने आठ दिन में खुदावन के घर को पाग किया, सो पहले महीने की सोल्वी तारीख को उसे तमाम किया. तब उन्होंने महल के अंदर हिस्किया बाधशा के पास जाकर कहा, कि हमने खुदावन के सारे घर को, और सोफतनी कुर्बانी के मजब़ा को, और उसके सب जरूफ को, और नजर की रोटियों की मेज को, और उसके सब जरूफ को साफ कर दिया है. इसके सिवा हमने उन सब जरूफ को जिनको आखिस बादशा ने अपने दोरे सल्तनत में खता करके रद कर दिया था। फिर तयार करके उनको मुकदस किया है और देख वो खुदावन के मजबा के सामने हैं। तब हिस्किया बादशा सवेरे उठकर और शेहर के राइसों को फराहम करके खुदावन के घर को गया। और वो साथ बैल और साथ मेंडे और साथ बर्रे और साथ बक्रे मुमलकित के लिए और मकदस के लिए और यहूदा के लिए खता की कुर्बानी के वास्ते ले आए। और उसने काहिनों यनि बनी हरुन को हुक्म किया कि उनको खुदावन के मजबा पर चरहाएं। सो उन्होंने बैलों को जिबा किया और काहिनोंने खुदा को लेकर उसे मजबा पर छिड़का। फिर उन्होंने मैंडों को जिबा किया और खुदा को अगे नजबा पर चरुका। और उन्होंने अपने हाथ उन पर रखे। फिर काहनों ने उनको जिबा किया और उनके खून को मजबा पर छिड़क कर खता की कुर्बानी की ताके सारे इसराईल के लिए कफारा हो। क्यूंके बादशा ने फरमाया था कि सोखतनी कुर्बानी और खता की कुर्बानी सारे इसराईल के लिए चड़ाई जाएं और उसने दाओद और बादशा के गैब बिन जाद और नातिन नबी के हुक्म के मताबिक खुदावन के घर में लावियों को जांज और स्वितार और बर्बत के साथ मकरर किया क्यूंके ये नबीयों की मारिफत खुदावन का हुक्म था और लावी दाओद के बाजों को और काहिन नरसिंगों को लेकर खड़े हुए और हिसकिया ने मजबा पर सोखतनी कुर्बानी चड़ाने का हुक्म दिया और जब सोखतनी कुर्बानी श बादशाह इसराइल दाओद के बाजों के साथ शुरू हुआ और सारी जमायत ने सिजदा किया और गाने वाले गाने और नरसिंगे वाले नरसिंगे फूंकने लगे। जब तक सोखतनी कुर्बानी जल ना चुकी ये सब होता रहा और जब वो कुर्बानी चढ़ा चुके तो बादशाह और उसके साथ सब हाजरीन ने जुक कर सिजदा किया। फिर हिस्किया बादशाह और रैसों ने लावियों को हुक्म किया कि दाओद और आसिफ गैबीम के गीत गाकर खुदावन की हम्द करें। और उन्होंने खुशी से मदा सराई की और सिर जुकाए और सिजदा किया। और हिस्किया कहने लगा कि अब तुमने अपने आपको खुदावन के लिए पाक कर लिया है। सो नजदीक आजाओ और खुदावन के घर में जबीहे और शुक्र गुजारी की कुर्बानिया लाओ। तब जमायत जबीहे और शुक्र गुजारी की कुर्बानिया लाई। और जितने दिल से राजी थे सोख्तनी कुर्बानिया लाए। और सोख्तनी कुर्बानियों का शुमार जो जमायत लाई ये था सतर बैल और सो मेंड़े और दो सो बर्रे। ये सब खुदावन की सोख्तनी कुर्बानिय के लिए थे। और मुकदस किये हुए जानवर ये थे छे सो बैल और तीन हजार भेड बक्रियां। मगर काहिन ऐसे थोड़े थे के वो सारी सोख्तनी कुर्बानिय के जानवरों की खालें उतार ना सके। इसलिए उनके भाई लावियों ने उनकी मदद की जब तक काम तमाम ना हो गया। और काहिनों ने अपने को पाक ना कर लिया क्यूंके लाविय अपने आपको पाक करने में काहिनों से ज्यादा रास्त दिल थे। और सोखतनी कुर्बानिया भी कसरत से थी। और उनके साथ सलामती की कुर्बानियों की चर्बी और सोखतनी कुर्बानियों के तपावन थे। यूं खुदावन के घर की खिद्मत की तर्तीब दरुस्त हुई और हिस किया और सब लोग उस काम के सबब से जो खुदावन ने लोगों के लिए तैयार किया था बाग बाग हुए क्यूंके वो काम यकबारगी किया गया था।